क्या आपने कभी सफेद मगरमच देखा है? क्या कभी चमकने वाली बिल्ली के बारे में सुना है? ये दुनिया अनोखे चमतकारों से भरी पड़ी है सिर्फ इंसान ही नहीं जानमरों की दुनिया और उनकी जिन्दगी में भी ऐसे चमतकार होते हैं जिन्हें देखने पर आँखों पर विश्वास नहीं होता अब तक ऐसे ऐसे अजीबो गरीब जानमरिस धर्ती पर पैदा हो चुके हैं जिसकी आप कलपना भी नहीं कर सकते हैं आज के इस वीडियो में हम नेचर के ऐसे ही पंदरा चमतकारों के बारे में बात करने वाले हैं जो हजारों सालों में एक बार होते हैं और जिन्हें देखकर आपकी आँखे फटी की फटी रह जाएगी ये वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है बस आप मेरे साथ वीडियो के आखरी तक बने रहिएगा अगर कोई कहे कि उन्होंने दो मूँ वाला साब देखा है तो इसे गपे बाजी मत समझिएगा हो सकता है वो सच कहराए हो इस दुनिया में दो मूँ वाले साब भी होते है हाँ ये बात अलग है कि ऐसे साब बहुत रेर होते है देखिये तो जरा इस साब को जी हाँ ये जीवित है और बिलकुल असली है तो मूँ वाला ये साब बकायदा रेंग भी सकता है दोनों मूँ से जुबान भी निकाल सकता है और जहर भी उगल सकता है बस इस बेचारे की एक समस्या है इसके पास दिमाग दो है और बॉडी एक इसलिए दोनों दिमागों में अकसर कॉन्फिक्ट चलता रहता है कि किदर जाए, क्या खाए, दुश्मन से कैसे बचे और शिकार पर वार कैसे करे और इसी कॉन्फिक्ट के चलते इनका सर्वाइवल बहुत मुश्किल हो जाता है इसलिए ये चमतकारी साप ज्यादा समय तक जीवित नहीं रह पाते दो मूव वाले सांपों के बाद अब बात करते हैं दो मूव वाले कचुओं की देखिये तो इसे कितना प्यारा सा दिखता है ये पहली जलक में देखने पर तो दिमाग इस पिक्चर को एकसेप्ट ही नहीं कर पाता कि ये क्या देख लिया ऐसा भला कही हो सकता है क्या लेकिन मेरे दोस्त ये कोई एडिटिंग नहीं बलकि पूर्ण सत्य है हाँ साथ ही हम ये बात भी कहेंगे कि दो मुवाले कच्चुओं का पैदा होना किसी चमतकार से कम नहीं है कच्चुओं दुनिया में सबसे ज़्यादा सालों तक जीने वाले प्राणी होते है और इसलिए इनका शरीर भी बहुत बड़ा और भारी हो जाता है मगर ये दो मुवाले कच्चुओं साइज में बहुत छोटे होते है और वही दो दिमागों के कारण होने वाले कॉन्फिट की कहानी इनके साथ भी घटती है इसमें चलने फिरने, तैरने, खाना खाने और भी बहुत से सिंपल से काम करने में भी परेशानी होती है और इसी लिए इनका लाइफ स्पैन भी ज्यादा नहीं होता ये सुनने में भले ही असंभव लगे कि पैरो वाला साप भी होता है मगर ये सच है जबमनी के एक प्रोफेसर डेविड मॉटल ने अपनी स्टूडेंस के साथ मिलकर साप का एक ऐसा फोसिल खोजा था जिसमें साप के चार पैर साफ साफ दिखाई दे रहे थे वैसे भी साइन्स ये दाबा पहले भी कर चुकी है कि एक जमाने में साप के भी पैर हुआ करते थे इसलिए पैरो वाले सापों के इस्तित्व को नकारा नहीं जा सकता वैसे सोच कर देखिए साप रेंगने के बजाए दोर लगाए तो कितने अजीब लगेंगे है ना लीजिए मिलिए जेमिना से इसकी गर्दन देखिए जरा ऐसा लगता है जैसे बीच में से तूट गई हो जिराफ दुनिया के सबसे लंबे जानवरों में से एक है और इनकी गर्दन की लंबाई के मुकाबले तो कोई टेक ही नहीं पाएगा मगर इस जेमिना की गर्दन को क्या हो गया लगता है इसकी गर्दन अपने सर का वजन उठा नहीं पाई और बीच में से तूट गई खैर ऐसा कुछ भी नहीं है दरसल इनकी गर्दन की हड़ी अपने आप ही 90 डिग्री टिल्ट होकर बढ़ने लगी और इसकी वजह से ये जिराफ बहुत स्पेशल हो गई साइंटिस इसकी गर्दन की ऐसी ग्रोथ का exact reason पता नहीं कर पाए है नेचर के ऐसे चमतकार हजारों सालों में एक बार देखने को मिलते है ये देखिए दो चहरों वाली बिल्ली ऐसा बहुत रेर होता है जब दो चहरों वाली बिल्ली पैदा होती है ऐसी दो चहरो वाली बिल्ली को जैनिस कैट्स कहा जाता है ये नाम लिया गया है रोमन गौड जेनस से माना जाता है कि जेनस के दो चहरे थे जैसा कि हम पहले भी बात कर चुके है कि दो चहरे होना सर्वाइबल को कठिन बना देता है और नॉर्मिल से डिसीजन भी मुश्किल हो जाते है इन बिल्यों को भी ऐसी प्रॉब्लम से जूजना पड़ता है खेर इनकी मस्ती करने में कोई कमी नहीं आती है और फ्रैंक और लॉरी नाम की इस दो चहरों वाली बिल्ली ने तो सब को चौका दिया था ये करीब 15 सालों तक जीवित रही थी अब जरा इसे देखिए इस पिक की तीन आखे, दो नाख और दो मू है कितना अजीब लग रहा है है ना, ऐसे चमतकार हजारों सालों में एक ही बार होते है ये प्यारा सा पिक चाइना में जन्मा है और बहुत ही जल्दी अपने गाव का हीरो बन गया है लोग दूर दूर से इस कमार के क्रियेचर को देखने आते हैं इस पिक के साथ सर्वाइवल को लेकर कोई इशू नहीं है क्यूंकि इसके पास एक ही दिमाग है और डिसीजन्स को लेकर कॉन्फिक्ट्स नहीं होते ये भी सामाने फिक्स की तरह उचलता कूता मस्कती करता रहता है इसका खाना पीना भी सब नॉर्मिल ही होता है लगता है ये मैडम हुसेन बोल्ट से रेस जीतना चाहती थी और इन्हें किसी ने बता दिया होगा कि उसके लिए एक्स्ट्रा पैरों की जरूरत पड़ेगी तो ये अपने साथ चार एक्स्ट्रा पैर ले आई तो वेशिन फार्म में पैदा हुई इस बक्री की सबसे कमाल की बात तो ये है कि इस बक्री के पास मेल और फीमेल दोनों रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स हैं यानि ये बक्री मर्द भी है और औरत भी अब बताईए नेचर के इस चमतकार के आगे शद्धा भाव से जुकने के लावा कोई चारा बचता है के हमारे पास आपने बक्री जैसे दिखने वाले लोग तो जरूर देखे होंगे मगर क्या इनसान के जैसे चहरे वाली बक्री देखी है कभी जी हाँ नेचर ये चमतकार भी कर चुका है ये देखिए गुजरात के सेल्टी पाड़ा गाओं में पैदा होने वाली ये बक्री बिलकुल इनसान की तरह चहरा लेकर पैदा हुई थी लोगों ने इसे भगवान का अफतार समझा और पूजा करने लगे इस बक्री का चहरा ही इनसानों की तरह नहीं था बलकि इसकी पूछ भी नहीं थी खैर ये बक्री केवल 10 मिनिट के लिए ही जीवित रह सकी मगर इन 10 मिनिटों में ही उसने इतिहास बना दिया इससे ज्यादा आजीब मगरमच मैंने आज तक नहीं देखा ऐसा बहुत ही कम बार होता है जब एक अलिगेटर पूरा का पूरा सफेद पैदा हुआ हो दरसल ऐसे मगरमच की स्किन में मेलनिन पिगमेंट नहीं होता जो स्किन को डाक कलर प्रोवाइड करता है और हामफुल यूवी रेस से प्रोटेक्ट करता है जो डार्क कलर के भद्दे से भयानक अलिगेटर्स होते हैं वे तो अपने आपको सराउंडिंग्स और पानी में आराम से छिपा लेते हैं ताकि शिकार करने में आसानी हो मगर इन बेचारे वाइट अलिगेटर्स के साथ इनका कलर धोखा कर जाता है और इसलिए जंगल में ऐसे अलिगेटर्स का सर्वाइवल बहुत मुश्किल होता है इसलिए ये ज्यादा जी नहीं पाते हां मगर जू वगरे में ये लोगों दुआरा बिलकुल हीरो की तरह ट्र जैसे कि इसका दिमाग दो हिस्सों में डेवलप नहीं हुआ था और इसी वज़े से इसकी एक ही आग थी और उस पर भी पलके नहीं थी एक अंडेवलप नाग थी और अजीब सा जबडा इतनी सारी कम्यों के चलते ये बिचारी जादा दिनों तक सर्वाइव नहीं कर जैसे बीट्स के कुत्ते बहुत मस्कुलर और मस्बूत होते हैं मगर विपेट नाम की इस बीट के कुत्ते का मस्कुलर होना किसी चमतकार से कम नहीं है 2007 से पैदा हुई इस कुतिया का नाम वेंडी है और किसी डिफॉमिटी के चलते इसकी बॉडी इस तरह मस्कुलर हो गई नॉर्मली विपिट डॉग बीट्स का वजन 19 किलो के आसपास होता है मगर इसका वजन करीब 27 किलो हो गया था और इसी लिए इसे डबल मसल डॉग कहा जाने लगा बेचारी इतनी परिशान थी कि ठीक तरह से चल भी नहीं पाती थी यहां तक कि उसे मुडने में भी दिक्कत होती थी अनफॉचनेटली 14 साल की उमर में उसकी मौत हो गई ये कीडा देखकर आप अपनी आँखों पर यकीन ही नहीं कर पाएंगे गुलाबी टिड़ा कोई इमाजन भी नहीं कर सकता कि टिड़े गुलाबी भी हो सकते है सबसे पहले जिस टिड़े की तस्वीर दिमाग में आती है वो घास में छुपा हुआ हरे कलर का टिड़ा होता है मगर इसे दो देखिए पिंक ग्रास ओपर वैसे ये लग तो बड़ा क्यूट रहा है कुछ साइंटिस मानते है कि पहले ग्रास ओपर पिंक ही हुआ करते थे मगर वे शिकारियों की नजरों में आसानी से आ जाते थे इसी बज़र से दीरे दीरे इवाल्व होने लगे और अब उनका कलर हरा हो गया है वही कुछ साइंटिस का मानना है कि ये किसी जनेटिक डिफार्मिटी के चलते होता है हैर सच जो भी हो देखने वालों के लिए तो ये चमतकार ही है अब इस चमकते हुए सोने के सी होर्स को देखिए जी हाँ आपने बिल्कुल ठीक सुना ये गोल्डन कलर का सी होर्स नहीं है बलकि ये सच मुच के सोने का बना हुआ सी होर्स है रह गई ना आखे फटी की फटी दरसल एक लाइट एमिटिंग जेली फिश के जीन्स को रियल गोल्ड से मिक्स करके एक सबस्टेंस बनाया गया और उसे इन सी होर्स में इंजट कर दिया गया ये सच मुच ही चमतकार हो गया ये बिलकुल सोने की तरह चमकने लगे इतना ही नहीं इनके बच्चे भी इस तरह का गोल्डन अपीरेंस लेकर पैदा हुए इंसान भी सच मुच चमतकार करने के मामले में नेचर से जरा भी पीछे नहीं है अब आपको दिखाता हूँ चमकने वाली बिल्ली क्यों? चौक गये ना? बिल्ली की आखे रात में चमकती है ये तो हम सभी जानते हैं मगर बिल्ली की पूरी की पूरी बॉडी चमकने लगे तो ये तो कोई चमतकार ही लगेगा ना? दरसल ये चमकने वाली बिल्लिया साइंटिस की निगरानी में रहती है और इन पर कुछ एक्सपेरिमेंट्स किये गए थे उसके बाद से ही ये इस तरह अंधेरे में चमकने लगी यानि ये कहा जा सकता है कि इस बार ये चमतकार नेचर का नहीं बल्कि इनसान का किया हुआ है अब ये दो पैरो वाला चमतकार देखिए कभी किसी कुटे को दो पैरो पर दोड़ते हुए देखा है इसका नाम है डूश इस बेचारे को किसी ने खाई में फैक दिया था एक आदमी ने इसे बचाया और इसका इलाज करवाया मगर डूश ने अपनी दो टांगे हमेशा के लिए खो दी मगर इससे उसकी जीने की उत्सा पर कोई फर्क नहीं पड़ा ये बिल्कुल आम कुत्तों की तरह भागा दोड़ी करता था और खूब मस्ती करता था इसी तरह फेट नाम की सकुत्या की भी केवल तीन टांगे थी जिसमें से भी एक टांग हटानी पड़ी थी और फेट के पास केवल दो ही टांगे बच गई थी मगर फेट की मालकिन ने हार नहीं मानी उन्होंने पूरे डिटर्मिनेशन और कड़ी मेहनत के साथ इसे ट्रेनिंग दी और तैयार किया कि वह अपने पिछले पैरों पर आराम से चल सके बाद में तो फेट सिर्फ चलती ही नहीं थी बलकि उचलती कूदती भी थी फेट ने दो पैरों के सहारे भी अपनी जिन्दगी को भरपूर जिया और भी बहुत से जानवर होते हैं जो इतने स्पेशिल और यूनीक होते है कि लगता है ये तो हजारों सालों में एक बार पैदा होते होंगे आज की वीडियो में बस इतना ही उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दे और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हमारी नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँच जाए